हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे चैप्टर percentage. अगर आप Aptitude की बात करोगे, quantitative aptitude की, तो percentage एक बेस है। All the chapter, I think most of the chapter, 90% of the chapter is based on percentage. Profit and loss, speed distance time, time and work, data interpretation, जितने सारे ये टॉपिक्स हैं वो percentage के थ्रू होते हैं। नंबर सिस्टम में कुछ क्वेश्चन कंपैरिजन के। So this is the base of aptitude. अगर आप इसके वर्बल मीनिंग की बात करें, अगर percentage के वर्बल मीनिंग की बात करें तो इसका मतलब होता है पर सेंटम। ये एक लैटिन वर्ड है, per centum, that imply by a hundred, by a hundred, that imply 100 में कितना एक्सप्रेस करा हुआ है। जैसे अगर हम 1% की बात करें, that imply 1 in 100। Similar fashion में अगर हम 2% की बात करें तो that imply ये क्या बताएगा, 2 in 100 and so on. Suppose 40% की बात करें हम तो 40% is equal to क्या होगा, 40 इन 100। सो ये तो बेसिक डेफिनेशन है percentage. मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इस चैप्टर में, इसका हम यूज कैसे करेंगे। सबसे पहले किसी भी पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए आपको 1 से लेकर 30 तक का percentage इक्विवेलेंट पता होना चाहिए, रेशियो। जैसे अगर मैं लिखता हूँ 3/8 तो आपको ये पता होना चाहिए इसका वैल्यू होगा 37.5% एंड वाइसा वर्सा। अगर कभी लिखा हुआ है 37.5% तो आपको क्विकली ये पता चल जाना चाहिए कि ये वैल्यू कितना है, 3/8 है। सिमिलरली अगर 5/8 लिखा हुआ है तो आपको क्विकली पता हो जाना चाहिए कि ये वैल्यू आएगा 62.5% एंड वाइसा वर्सा। अगर percentage लिखा हुआ है 62.5% तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये वैल्यू कितना होगा, 5/8। तो आपको हम फर्स्ट स्टेज में बताएंगे कैसे percentage को आप याद रखोगे 1 से 30 तक का। बहुत ही आसान तरीका है 1 से लेकर 30 तक के percentage इक्विवेलेंट को याद करने का। तो आइए देखते हैं कैसे percentage इक्विवेलेंट याद रखेंगे। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंपॉर्टेंट पॉइंट 1 में कोई भी नंबर अपने आप का कितना परसेंट होता है, 100% होता है। जैसे अगर मैं बोलूँ 2, 2 का कितना परसेंट है तो ऑब्वियस सी बात है क्या बोलोगे आप, 100% है। अगर हम 4 बोले 2 का कितना परसेंट है, 4 2 का कितना परसेंट है, तो ऑब्वियस सी बात है कितना हो जाएगा, 200%। से सो नो। सो आप फर्स्ट थिंग क्या है, नंबर खुद अपने नंबर का 100% होता है। सेकेंड पॉइंट में अगर आपको जैसे कोई नंबर गिवन है, जैसे फॉर एग्जांपल आपको 2425 गिवन है और पूछ रहा है इस नंबर का 10% क्या होगा, तो हम बेसिक डेफिनेशन कैसे जानते हैं, 1% मतलब क्या होता है, 1/100। तो 10% करेंगे तो क्या लिखेंगे, 2425 इंटू 10/100।
That imply 10 से ये 10, तो किसी भी नंबर को 10 से डिवाइड करोगे तो लेफ्ट साइड में 1 डिजिट शिफ्ट कर देंगे, तो ये वैल्यू कितना आएगा 242.5। बट ड्यूरिंग the practice हम ये सारा चीज़ बार बार रिपीट नहीं करेंगे। अगर इसका 10% पूछ रहा है तो सिंपली 1 डिजिट शिफ्ट कर देंगे तो ये वैल्यू कितना आएगा 242.5। अगर सिमिलर फैशन में ये पूछ रहा है कि 1% क्या होगा तो सिंपली क्या करेंगे, 2 डिजिट शिफ्ट कर देंगे। तो इसका 10% था 242.5, इसका 1% कितना हो जाएगा 24.25। अब देखते हैं Percentage और रेशियो का कन्वर्जन, कैसे हम क्विकली Percentage को रेशियो में और रेशियो को Percentage में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर मैं 1/1 लिखूँ बच्चे तो आप क्या बोलोगे, 100%। नंबर खुद का कितना होता है 100%। अगर मैं 1/2 लिखूँ तो आप क्या बोलोगे, 50%। 1/4 लिखोगे तो आप क्या लिखोगे, 25%। 1 बाई अगर हम 8 लिखते हैं तो ये वैल्यू कितना होगा, 25% divided by 2, that imply 12.5%। से सुनो, अगर सिमिलर फैशन में कभी हमें क्वेश्चन में आ रहा है कि 3/8 का वैल्यू क्या होगा तो आप क्या लिख सकते हो, 3 × 1/8। और आपको पता है 1/8 का वैल्यू कितना होता है, 12.5%। सो ये क्या हो जाएगा, 3 × 12.5%, that imply ये वैल्यू कितना आएगा, 37.5%। अगर सेम पैटर्न पे देखें 5/8 अगर हमसे पूछ रहा है तो ये कितना होगा, 5 × 1/8, और अगेन क्या होगा, 5 × 12.5, that imply value कितना आएगा, 62.5%। सो इस तरह से आप फ्रैक्शन को रेशियो में और रेशियो को फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैंने इसको ईजिली मेमोराइज होने के लिए इसको एक पर्टिकुलर ग्रुप में डिवाइड कर दिया है। हमने यहाँ पे देखा था जो इवन नंबर्स वाले नंबर्स है 1/8, 1/4, 1/2, राइट। इसको मैंने नाम दे दिया है ग्रुप 1 टाइप। अब देखते हैं ग्रुप 2 टाइप। देखो इसमें मैंने 7 वाले नंबर्स को रखा है। अगर 1/7, 1/14 इस तरह के नंबर्स को आपको याद रखना है जो 7 का मल्टीपल है, तो ये Percentage में आप इजीली चेंज कर सकते हो। 7 का डबल कितना होता है 14, तो यहाँ पे लिख दो 14। 14 का डबल कितना है 28, तो ये लिख दो। सो 1/7 का वैल्यू कितना होगा 14.28%। अगर हमें 1/14 का वैल्यू पूछ रहा है तो हम क्या लिखेंगे 1/2 into 1/7। So simple. 1/7 का वैल्यू हमें कितना पता था 14.28, तो हम क्या लिख सकते हैं 1/2 इंटू 14.28। यहाँ से आप क्या देख सकते हो 2 से डिवाइड करोगे तो ये 7 और यहाँ से भी क्या है 14, that imply 7.14। तो इन दोनों को हम कैसे याद रखेंगे, 7 के बदले क्या हो गया है 14 और 14 का डबल क्या हो गया है 28। तो ये डबल डबल का कॉन्सेप्ट है।
ईजिली मेमोराइज करने के लिए ग्रुप थर्ड में हम ऐसे नंबर को रखते हैं जो डिजिट रिपीट होता है। जैसे अगर आप 1/3 की बात करो बच्चे तो कितना होगा, 3%। अगर आप 1/6 की बात करो तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, 16.66%। यहाँ पे 6 6 रिपीट होना शुरू हो गया। अगर आप 1/9 करो तो ये वैल्यू कितना आएगा, 11.11%। अगर आप 1/11 की बात करोगे बच्चे तो ये वैल्यू कितना आएगा, 9.09%। से सुनो, तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, कोरिलेट कर सकते हो कि यहाँ पे भी 3 के बदले 3 रिपीट हो रहा है, 6 के बदले यहाँ पे 6 रिपीट होना शुरू हो गया है, 9 के बदले 11 और 11 के बदले 9, ये दोनों इंटर कन्वर्टेबल है, ऐसे याद रख सकते हो। अगर 1/9 था तो उसके बदले डिजिट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 11 से, और 1/11 था तो उसके बदले डिजिट कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, 9 से, और फिर रिपीटिशन में है। तो कुछ इस तरह से आप कोरिलेट कर सकते हो, सो that आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़े Percentage को रेशियो में कन्वर्ट करके याद रखने के लिए। अब हमने एक ग्रुप 4 में डिवाइड कर दिया है एक ऐसा नंबर जो बहुत ही अमेजिंग तरीके से आप याद कर सकते हो, ग्रुप 4। आपको सभी को पता होगा बच्चे 1/20 का वैल्यू कितना होता है, 5%। अगर हमको याद करना है कि 1/19 का वैल्यू कितना होगा और 1/21 का वैल्यू कितना होगा तो आप क्विकली याद कर सकते हो। देखो 1/19 का वैल्यू 1/20 से क्या होगा, ज़्यादा होगा, और 1/21 का वैल्यू 1/20 से कम होगा। से सुनो, अब कितना कम होगा और कितना ज़्यादा होगा वो कैसे याद करेंगे वो देखो। 5 को स्क्वायर कर दो तो 5 का वैल्यू कितना होगा, 25, और इसके पहले एक जीरो डेसिमल लगा दो तो 1/19 का वैल्यू 5 से ये वैल्यू ज़्यादा होगा, that imply simply आप क्या लिखोगे, 5.25%। 1/21 का वैल्यू कितना होगा, ये कम होगा, किससे, 5% से कम होगा, तो कितना कम होगा, 0.25, तो इसका वैल्यू कितना होगा, 4.75%। आप इस वैल्यू को एज्यूम करके बेहिचक आप क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हो, कहीं कोई एरर नहीं आएगा। सेम पैटर्न पर हम एक और ग्रुप बना सकते हैं। 1/25 का वैल्यू कितना होता है, सभी को पता है, 4% होता है। अगर हमसे पूछ रहा है 1/24 कितना होगा, 1/26 कितना होगा, 1/24 का वैल्यू 1/25 से क्या होगा, बड़ा, और 1/25 का वैल्यू 1/26 से बड़ा होगा। सो 1/24 कितना बड़ा होगा, इसका स्क्वायर कर दो 4 का, तो 4 का स्क्वायर कितना होगा, 16, तो 0.16 ले लो और इसमें इस वाले वैल्यू में ऐड कर दो, तो 1/24 का वैल्यू कितना होगा, 4.16%। 1/26 का वैल्यू कितना होगा, ये 4 से कम होगा, कितना कम होगा, तो ये वैल्यू कम होगा, तो आप सिंपली क्या लिखोगे, 3.84%।
इससे क्या होगा, आप अगर भूल जाते हो कि 1/24 का वैल्यू कितना है तो एग्जाम में याद करने की जरूरत नहीं है, 100/24 करके डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली स्क्वायर करके याद रख लो। ये दो ट्रिपलेट के लिए ही अप्लीकेबल है, जब 1/19, 20 और 21 हो और 1/24, 25 और 26 हो। अगर हम ग्रुप 5 की बात करें, last but not the least, तो 1/31 को अगर हमको याद रखना पड़े और 1/32 को याद रखना पड़े तो इसको आप कोरिलेट कर सकते हो। अगर कभी इस तरह का यूज़ आता है क्वेश्चन पेपर में तो 1/31 का वैल्यू होता है 32 यानी 3.2% और 1/32 का वैल्यू होता है 3.1%। 31 के बदले 32 और 32 के बदले 31। अगर हम ग्रुप 6 की बात करें तो सिंपली आपको Percentage याद रखने के लिए इसी तीन नंबर को मेमोराइज करना है, सो कॉल्ड आपको याद कर लेना है, रट लेना है। वो वैल्यू होता है बच्चे 1/13, 1/17 एंड लास्ट 1/23। ये भी बहुत आसान है। देखो ये 5.8 है, 1/17 को आप कैसे याद रख सकते हो, ये 5.8 है। 1/13 में डिजिट रिपीट हो जाता है, 1/13 का वैल्यू होता है 7.7%। 1/23 का वैल्यू कितना होता है 4.35। इसको आप ऐसे याद कोरिलेट कर सकते हो। ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है, अगर बेस 4 है, हाइट 3 है तो डायगोनल कितना है 5, ऐसे याद रखो। लास्ट में सबसे बड़ा नंबर, स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, 4 से। क्यों, 23 इंटू 4 कितना होता है बच्चे, 92। तो ऑब्वियस सी बात है ये 4 से तो ज़्यादा बड़ा होगा और हमने 4 यूज़ कर लिया, 5 यूज़ कर लिया, तो ऑब्वियस सी बात है कितना होगा 3। तो इस तरह से आप 1 से लेकर 30 तक के Percentage को याद कर सकते हो। बाकी के एक दो नंबर्स है जो बहुत ही रेयर यूज़ होता है, आपको उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।